Hello friends, Aashi Stitching में आपका स्वागत है। आज मैं समीज बनाना बता रही हूँ। ये हम कुर्ती के नीचे पहनते हैं। तो देखिए, उसके लिए मैं ये एक मीटर कपड़ा ली हूँ और कपड़े को मैं फोर फोल्ड करके रखी हूँ। साइड से वन लेयर वाला कपड़ा एक्स्ट्रा था तो उसको मैं देखिए बाहर के साइड में कर दी हूँ। और जब हम फोल्ड करते हैं तो अपने चेस्ट के अकॉर्डिंग फोल्ड कर लेते हैं, तो इसीलिए थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा हो गया है। थर्टी सिक्स इंच का ये मैं बना रही हूँ तो उसका चौथा भाग आएगा नाइन इंच और वन इंच यहाँ मैं मार्जिन के लिए रखते हुए टेन इंच इसकी चौड़ाई है फोल्ड करने के बाद, और इसकी लंबाई तैयार बनेगा ट्वेंटी नाइन इंच। तो इसमें भी वन इंच प्लस करते हुए मैं यहाँ निशान लगा ले रही हूँ थर्टी इंच पर। तो इस तरीके से लंबाई का निशान मैं थर्टी इंच पर लगा ली हूँ और चौड़ाई मैं चेस्ट के अकॉर्डिंग में पहले से ही फोल्ड करके रखी हूँ। ऊपर का निशान मैं लगा रही हूँ तो नेक की चौड़ाई में रख रही हूँ टू पॉइंट फाइव इंच और शोल्डर की चौड़ाई में रख रही हूँ फाइव पॉइंट फाइव इंच। जो निशान मैं शोल्डर के पास लगाई हूँ वहीं से नीचे के साइड में आर्म होल की लंबाई का निशान मैं लगा रही हूँ एट इंच पर। ये समीज है तो ये थोड़ा सा लूज ही रखते हैं कंफर्टेबल के लिए। तो यहाँ मैं एट इंच लंबाई का निशान लगाई हूँ एट इंच पर। अब फिर यहाँ से देखिए ये वाला निशान हम चेस्ट के अकॉर्डिंग लगाते हैं तो चेस्ट का चौथा भाग रखते हैं और फिर उसमें हम वन इंच मार्जिन के लिए लेते हैं। तो इस तरीके से मैं टेन इंच पर निशान लगा ली हूँ। अब यहाँ से आर्म होल की गोलाई का शेप देना है तो उसके लिए मैं वन पॉइंट फाइव इंच पर निशान लगा करके इस तरीके से निशान को राउंड शेप में मिला लेना है। अब इसके बाद से इसमें नेक का निशान लगाना है तो नेक फ्रंट पार्ट का अलग रहेगा और बैक पार्ट का अलग रहेगा, यानी कि फ्रंट पार्ट का नेक छोटा मैं रखूंगी और बैक पार्ट का नेक थोड़ा सा बड़ा रहेगा। तो उसके लिए मैं दोनों पार्ट को अलग करके फिर मैं कटिंग करूँगी। तो देखिए यहाँ से अब मैं एक निशान थर्टीन पॉइंट फाइव इंच पर लगा रही हूँ जो कि कमर के लिए लगाया जाता है। थोड़ा सा यहाँ से फिटिंग करना है तो यहाँ से मैं कमर का चौथा भाग ले रही हूँ और फिर वन इंच उसमें मार्जिन के लिए रखते हुए मैं निशान लगा ली हूँ। फिर ये वाला निशान मैं यहाँ से ओपन रहेगा उसके अकॉर्डिंग मैं लगा रही हूँ। तो ये निशान भी हिप के अकॉर्डिंग लगा लेते हैं। तो हिप का चौथा भाग लेकर के वन इंच मार्जिन रखते हुए यहाँ से निशान लगा लेना है, यानी कि जैसे हम कुर्ती में निशान लगाते हैं सेम उसी तरीके से इसमें भी निशान लगा करके अच्छे से निशान के अकॉर्डिंग ही कटिंग कर लेना है। तो देखिए यहाँ मैं कटिंग कर ली हूँ। शोल्डर भी मैं इसमें हाफ इंच डाउन कर ली हूँ। अब ये निशान पर कटिंग करने के बाद शोल्डर को डाउन कर लेना है और जो निशान मैं नेक के लिए लगाई थी उस पर मैं छोटा छोटा कट लगा करके मैं निशान को अच्छे से बना ले रही हूँ। उसी निशान से मैं नेक की कटिंग कर लूँगी। बाकी साइड से जो फोल्ड वाला साइड था वहाँ से थोड़ा सा कपड़ा ज्वाइंट था तो उसको मैं अलग अलग कर ली हूँ। अलग करने के बाद दोनों पार्ट को अलग कर लेना है। उसके बाद से देखिए ये बैक पार्ट है तो बैक पार्ट की नेक की लंबाई मैं यहाँ नाइन इंच रख रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा बड़ा या छोटा भी रख सकते हैं। और फिर इस तरीके से राउंड शेप में मिलाते हुए यानी कि गोल गला रखते हुए बना लेना है निशान और फिर कटिंग कर लेना है। तो यहाँ मैं फ्रंट पार्ट की भी कटिंग कर ली हूँ नेक की और बैक पार्ट की भी नेक की कटिंग कर ली हूँ। अब इसके बाद से इसमें उरेब पट्टी की कटिंग करनी होती है जो कि हम नेक पर अटैच करेंगे और आर्म होल पर अटैच करेंगे उसके लिए। तो इस तरीके से वन इंच की चौड़ाई में यहाँ उरेब पट्टी की कटिंग कर लेना है। तो जो भी कपड़े का टुकड़ा बचा है उससे कटिंग कर लेना है।
कटिंग करने के बाद सारे टुकड़े को हम जोड़ लेंगे, यानी कि जितनी भी उरे पट्टी की कटिंग हुई है सबको जोड़ करके एक बड़ा पट्टी बना लेना है। उसके बाद से एक साइड का सिर्फ शोल्डर अटैच करना है। तो एक साइड का शोल्डर अटैच करेंगे और एक साइड का हम ओपन ही रखेंगे। तो देखिए यहाँ मैं एक साइड के शोल्डर पर मैं सिलाई लगा ले रही हूँ। सिलाई लगाने के बाद अब जो फ्रंट नेक है वहाँ से सिलाई लगाना स्टार्ट करना है। फ्रंट नेक का जो शोल्डर है वहाँ से स्टार्ट करना है। इस तरीके से पट्टी को रखते हुए सिलाई लगाते जाना है पूरे नेक में। एक साइड का शोल्डर जो अटैच हुआ है यहीं से हम दूसरे पार्ट के साइड हम सिलाई लगा लेंगे। तो एक बराबर कपड़ा मार्जिन रखते हुए पूरे नेक में सिलाई लगाना है। अच्छे से पट्टी को घुमाते हुए राउंड में और पूरे नेक में सिलाई लगा लेना है। सिलाई लगाने के बाद नेक में छोटा छोटा कट भी लगा सकते हैं ताकि पट्टी आसानी से पलट जाए। और कट लगाने के बाद देखिए पट्टी का जो दूसरा वाला साइड था उसको हम पलट लेंगे और पलटने के बाद एकदम किनारे किनारे सिलाई लगाएंगे। एक साइड से तो हम समीज में अटैच कर लिए हैं पट्टी, पट्टी का जो दूसरा वाला साइड था उसको मैं पलट करके इस तरीके से मैं सिलाई लगा रही हूँ। अब जब हम ये सिलाई लगा लेंगे तो फिनिशिंग के लिए एक सिलाई हम ऊपर से लगा लेंगे इस तरीके से। देखिए ऐसे जहाँ से मैं अटैच की थी ना वहीं एकदम किनारे किनारे मैं सिलाई लगा रही हूँ। ये सिलाई लगाने से जब हम पलटते हैं तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ पट्टी अंदर के साइड पलट जाएगा और पट्टी वाला कपड़ा बिल्कुल भी सीधा वाले साइड से दिखेगा नहीं, तो इसीलिए हम ये वाला सिलाई लगा लेते हैं। अब इसके बाद से देखिए पट्टी मैं पूरा अंदर के साइड पलट ले रही हूँ और एक सिलाई मैं ऊपर से लगा रही हूँ। तो देखिए पलटने के बाद इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आ रही है, बहुत ही आसानी से अंदर के साइड पलट जा रहा है। तो ऐसे ही पलटते हुए पूरे नेक में सिलाई लगा लेना है, तो ये नेक फिनिश हो जाएगा। और ये सिलाई लगाने के बाद सेम इसी तरीके से आर्म होल में भी हमको बनाना है, पट्टी को अटैच करना है और पलट करके सिलाई लगा लेना है। तो नेक बनाने के बाद जो इसका दूसरा वाला शोल्डर था उसको भी अटैच कर लेना है। अटैच करने के बाद देखिए नेक बहुत ही फिनिशिंग के साथ तैयार हो गया है। अब हम सेम इसी तरीके से आर्म होल पर पट्टी अटैच करेंगे और पलट करके उसको हम फिनिश कर लेंगे। दोनों साइड का आर्म होल हम इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैं दोनों साइड का आर्म होल भी तैयार कर ली हूँ। अब आर्म होल तैयार करने के बाद इसमें साइड वाले यानी कि फिटिंग वाला सिलाई लगा लेना है। तो जितना भी मार्जिन के लिए कपड़ा रखे हैं उतना हम सबसे पहले हम निशान लगा लेंगे। और देखिए जैसे कुर्ती में हम चौक बनाते हैं और जैसे सिलाई लगाते हैं, थोड़ा सा यहाँ लास्ट में सिलाई को सीधा कर लेना है। मार्जिन के अकॉर्डिंग निशान लगा लेना है और फिर निशान के अकॉर्डिंग ही सिलाई लगाना है। सिलाई को हम स्टार्टिंग में डबल कर लेंगे या फिर पूरा ही सिलाई डबल कर लेंगे। तो देखिए यहाँ मैं सिलाई लगा करके लास्ट में थोड़ा सा सिलाई मैं सीधा कर ली हूँ, जहाँ से ओपन रखना है वहीं से फिर टर्न करके और सिलाई को डबल कर लेना है। तो सेम इसी तरीके से दूसरे साइड वाला भी हम फिटिंग वाला सिलाई लगा लेंगे। दोनों साइड का जब हम फिटिंग वाला सिलाई लगा लेंगे उसके बाद से हम नीचे वाला कपड़ा हम फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे, यानी कि जैसे हम कुर्ती का चाक बनाते हैं उसी तरीके से हम नीचे वाला भी सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ मैं दोनों साइड वाला फिटिंग का सिलाई लगा ली हूँ। अब नीचे से कपड़ा हम फोल्ड करेंगे एक साइड से इस तरीके से। थोड़ा थोड़ा कपड़ा फोल्ड करना है, यानी कि जो भी मार्जिन के लिए कपड़ा था उतना ही कपड़ा फोल्ड करेंगे।
तो यहाँ मैं फोल्ड करके एकदम किनारे किनारे सिलाई लगा रही हूँ। किनारे किनारे सिलाई लगाएंगे तो फिनिशिंग के साथ ही लगाएंगे ताकि सिलाई इधर उधर ना हो, टेढ़ा सिलाई ना जाए। थोड़ा सा आराम से हम सीधा सिलाई लगाएंगे और ऊपर देखिए इस तरीके से फोल्ड करके सुई को अंदर कर देंगे और फिर कपड़े को थोड़ा सा आड़े में घुमाते हुए और फिर हम दूसरे साइड सिलाई लाएंगे और दूसरे साइड वाला भी कपड़ा फोल्ड करके हम सिलाई लगा लेंगे और नीचे वाला भी मैं फोल्ड करके सिलाई लगा ली हूँ। तो देखिए ये समीज़ बनके तैयार हो गया है। वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा और वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you.